दोस्तों अबने अगर हमारे चैनल अभी तिक सब्सक्राइब नहीं किया है तो फ्लीज फ्लीज सब्सक्राइब कर ले और बगल वाले घंटे को भी दबा दे क्योंकि हम लाते रहते हैं नेने बिजनेस आइडियाज और नेनी जनकारी के वाल आपके आज हम बात करेंगे पेपर नेपकिन बीनिस के बारे में इस बीनिस को शुरू करके कैसे अच्छा खासा मुनाफ़ा कमाया जा सकता है कहां से आपको मसीन मिलेगी और कैसे आपको इसको शुरू कर सकते हैं कितना प्रडॉक्शन होगा कितना खर्चा आएगा इन सब्सक्राइ साथ ही गंटी जैसे बटन को भी दबादे जिससे कि आपको आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे हैं पेपर नेपकिन का इस्तिमाल साप सपाई की द्रश्टी से ज्यादा ही किया जा सकता है लेकिन आपको आपको इसको कहीं भी यूस होते हुए देख सकते है जैसे कि रेस्टोरेंट, धावा, होटेल्स, बड़े बड़े ओफिस, इसके अलाबा बीटी पार्लर्स, यहां तक कि आजकल इसका उप्योग लोग घरों में भी करने लगे हैं इसलिए इसके मिनिस्ट को सुरू करके आप अच्छा खासा प्रोफिट कमाया जा सकता है इसक होगी जिससे कि इसको बनाया जाता है उसके अलाबा आप बात करने थे हैं क्या-क्या और जुरूत है वो आपको तीन लेवर की जुरूत होगी एक स्कील लेवर माली जी उसके आप 15,000 रुपे महीने का खर्चा करते हैं और दो अन इसकिल लेवर जिस पे आप लगबक पां आचा मालने तें लगबक 5,250 आएगा प्रतेक महीने इसके अलाबा प्रेंटिंग इस पर आपको लगबक 10,000 रुपे खर्चा होगा प्रतेक महीने और काटून बोक्स इत्यादी पर आपका लगबक 8,500 रुपे खर्चा हो जाएगा और टांस कोटो और मटेल की बात करें त तो लगबक 5,000 रुपे इस पर भी खर्चा आएगा इसके अलाबा चाय कोफी इस तरह के सामारों में आगर 500 रुपे खर्चा मालने तो इस तरह आपका एक महीने का टोटल खर्चा हो जाएगा 4,250 रुपे अब बात कर लेते हैं कि कितना प्रड़क्शन होगा मसीन से और त 10 गंटे चलाते हैं 10 गंटे चलाने के बाद और महीने में एवरेज माल लेते हैं कि आपने केवल 25 दिन ही चलाई तो एक किलो जो रॉमबटेल होता है उसमें लगबक 600 पीस नेपकिन के बन जाते हैं और एक पैकेट में लगबक 50 पीस के इसाब से मार्केट में ये सील होता ह तो आप देख लेते हैं कि पर आवर कितना प्रडॉक्शन होता है प्रत्य गंटे में इससे लगबग 45 किलोग्राम नेप्पिन को आप तयार कर सकते हैं पर देगी बात की जाए तो यह हो जाएगा 450 केजी और अगर महीने से डिवाइड कर दें तो 11250 किलोग्राम नेप्पिन क का उत्पादन होगा प्रतिक महीने अब इसका थोड़ा निकाल लेती है कि क्या-क्या कितना खर्चा हुआ और कितना इससे प्रॉफिट होगा तो देगी एवरेज कोश्ट इसकी जो होती है लगबग साथ होगा परकेजी होती है और पर मंत मिनियूम कोश्ट अगर निकाले 24,250 रुपे टोटल खर्चेगी अगर बात करने तो एक महीने में तो हो जाएगा 729 रुपे आपका खर्चा हो जाएगा इसके अलावा कुछ बैस्टेज भी हो सकता है एक परसेंट अगर बैस्टेज भी माने तो ग्यार है 250 किलो हमने जो उत्पादन किया था उसमें एक पर जो जो रॉम पटेल होता है उसमें लगवग 600 पीस नेपकिन बन जाते हैं अब हमारे पास जो सेफ बचा रोब प्रोडक्शन वो है 11,137 केजी इसको 600 से गुणा कर दिया जाए तो 66,882,500 पीस मन करके तयार हो जाते हैं 66,882,500 पीस इनको डिवाइल कर दें 50 पीस पर पैकिट के एसाब से तो टोटल बन जाएगी हमारी 1,33,650 पैकिट हैं अगर हम बिर्चने का प्राइस निकालें तो एक पैकेट लगबग 6 पे में सेल होती है और 6 पे में एक पैकेट सेल हो रही है टोटल हमारे पास 1,33,650 पैकिट हैं तो इसका हो जाएगा 8,1900 रुपए यानि कि आपने 8,9100 रुपए इसको सेल कर दिया अब यहाँ पर क्यों कुछ यादा ही हो गया ता था लगबग 7,29,250 बैटा था और आपने सेलिंग करने के बाद जो पैसा आपको आया हो सारे खर्चे कारने के बाद वह एक 8,1900 था उसमें से आप 7,29,250 को अगर गठा देंगे तो 72,650 रुपए का आपका प्रोफिट वैठेगा प्रत्यक महीने का अगर यह अभी देखिए आपने क्योंकि अभी सारा खर्चा किया है मसिन रित्यादी पर यह खर्चा आपका हर बार नहीं होगा सिर्फ एक बार हुआ है अगली बार से आपको इससे दो से तीनोरा ज्यादा प्रोफिट हुआ करेगा प्रत्यक महीने तो दोस्तों यह था पेपर नेपकेंड बिजनिस का पूरा डिटेल कि कितना इससे लाव होगा कितना प्रोफिट होगा और हाँ मशीन की अगर कीमत की बात करें तो यह मशीन आपको मार्केट में लगवा को चार से शेलाग के बीच में मिलती है टोटल खर्चा आपका आज जैसे दिखने वाले बटन वहीं दबादें जिससे कि आपको आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे हम आपके लिए बहुत सारे बीनेस लेटेड आइडियास लेकर आते रहते हैं जिनका नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए अभी चैनल को सब्सक्राइ अगर आपको वीडियो पसंद आये तो लाइक और शेर जरूर करें और हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ में घंटी को जरूर दबा ले ताकि हमारी नई वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे